Hello friends, मैं सुशील आप सभी को SKstudy times में स्वागत करता हूं। दोस्तों अभी हम लोग बात करेंगे reasoning का Alphabet analogy का। दोस्तों सारे के सारे इंपॉर्टेंट प्रश्न अभी बताए जाएंगे और जो भी प्रश्न है दोस्तों पिछले एग्जाम्स में पूछे गए सारे प्रश्न हैं। तो चलते हैं दोस्तों, आप लास्ट तक जरूर देखिए इस वीडियो को, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल लाभदायक होने वाला है। तो चलते हैं दोस्तों हम लोग क्वेश्चंस की ओर। जी हाँ मेरे दोस्त, बात करते हैं अगर क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या कहते हैं दोस्तों, B C F G J K, तो वाट के स्थान पे क्या होगा दोस्तों। ये SSC MTS के पूछा गया प्रश्न है और चार ऑप्शंस दिया गया है। इस चार ऑप्शंस में से एक सही उत्तर होगा जो आपको कमेंट करके बताना है दोस्तों। तो देख रहे हैं दोस्तों, अभी हम लोग इसमें देखेंगे कि किस तरह से ये बन रहा है। तो आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे दोस्तों, यहाँ से बी जब सी टर्म में आता है ये सीरीज, तो यहाँ से प्लस वन हो रहा है और यही टर्म दोस्तों अगर हम यहाँ करते हैं तो प्लस तीन आ रहा है। यहाँ भी देख रहे हैं दोस्तों, ई से एफ से जी तक जाने के लिए प्लस वन करना पड़ता है, एफ का सिक्स होता है, जी का सेवन होता है। और यहाँ देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे दोस्तों, अगर हम तीन जोड़ते हैं, जी में अगर तीन जोड़ते हैं तो हमें जे प्राप्त होता है। उसी प्रकार दोस्तों जे में अगर हम वन जोड़ेंगे तो हमें के प्राप्त होगा। तो के में हमें क्या जोड़ना चाहिए जो दोस्तों हमारा ऑप्शंस आ जाएगा। तो जब हम यहाँ भी तीन जोड़ रहे हैं, ऊपर यहाँ भी तीन जोड़, तो इस टर्म में क्या जुटेगा दोस्तों, तो हम इस टर्म में जब तीन जोड़ रहे हैं यानी कि के का होता है एलेवन और तीन जोड़ दिए तो कितना होता है दोस्तों, फोर्टीन हो गया। तो फोर्टीन किसका होता है, तो ये जो होता है एन का होता है। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, सी के साथ जाएगा, एन राइट आंसर होगा, सी मेरा बिल्कुल सही उत्तर होगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि आप समझ जाइएगा दोस्तों, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं हुई होगी। जहां भी परेशानी है, जहां भी थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है दोस्तों, आप कमेंट करके जरूर पूछ ले, आपके प्रॉब्लम को सॉल्व किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है Z T W Y S V X R U, ठीक है, एक्स are you, तो वाट के स्थान पे जो है दोस्तों सीरीज के रूप में क्या होगा, और ये SSC मैट्रिक लेवल में पूछा गया प्रश्न है। तो फटाफट दोस्तों आप कमेंट करके आंसर्स दे सकते हैं। तो हम लोग इसे सॉल्व अगर करते हैं दोस्तों, तो हम देख रहे हैं यहाँ से दोस्तों हमें जेड से अगर वाई और वाई से एक्स, ठीक है, जेड से वाई जो मिला है दोस्तों माइनस वन हुआ है। उसी प्रकार वाई में अगर माइनस वन करें तो एक्स, तो एक्स में भी माइनस वन करते हैं तो यानी कि चौबीस में एक घटा देंगे दोस्तों कितना बचेगा, तेईस बचेगा, यानी कि डब्लू बचेगा। नेक्स्ट टर्म में देखते हैं दोस्तों, अगर यहाँ से टी और एस की बात करते हैं तो टी का होता है बीस, एस का उन्नीस, यहाँ भी माइनस वन हुआ है। और फिर एस से अगर आर में आता है दोस्तों तो यहाँ भी माइनस वन हुआ है। उसी प्रकार आर में अगर माइनस वन करते हैं तो आर यानी कि अट्ठारह में अगर एक घटाते हैं सत्रह यानी कि क्यू हो जाएगा दोस्तों। उसी प्रकार डब्लू से भी की ओर चलते हैं तो यहाँ भी माइनस वन हो रहा है, भी से यू की ओर माइनस वन हो रहा है तो यू में भी माइनस वन कर लेंगे। तो जब यू में माइनस वन करेंगे दोस्तों तो क्या मिल जाएगा हमें, टी प्राप्त होगा। तो यहाँ से मेरा right answer W Q T हो रहा है। तो हमारा ऑप्शंस नंबर से के साथ चलेगा दोस्तों, तो डब्ल्यू क्यू टी कहाँ है, तो हमारा ऑप्शन दोस्तों सी हो जाएगा, बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको दिक्कत नहीं हुई होगी, समझने में कहीं भी प्रॉब्लम है, कहीं भी कठिनाई है दोस्तों आप पूछ जरूर ले कमेंट करके। चलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कहता है, C E G I K M O Q, तो वाट के स्थान पे क्या होगा दोस्तों। ये आरआरबी गुड्स गार्ड में पूछा गया प्रश्न है, तो इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसे आप जरूर देख लीजिए। तो इस तरह को क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए हम लोग क्या करते हैं दोस्तों कि सी ई, जी हाँ दोस्तों, सी ई किस तरह से संबंधित है हम देखेंगे इसको। तो सी ई यानी कि इसमें कहीं ना कहीं दोस्तों दो जुड़ रहा है। उसी प्रकार हम यहाँ देख रहे हैं दोस्तों, इसमें भी जी आई में भी दो जुड़ रहा है, के एम में भी दो जुड़ रहा है और ओ क्यू में भी दो जुड़ रहा है। ओ होता है पंद्रह, क्यू होता है सत्रह, ठीक है। तो वाट के स्थान पे क्या जो भी टर्म्स आएगा दोस्तों दो टर्म्स जुटेगा। तो ऑप्शंस के अनुसार भी हम चलेंगे, लेकिन ऑप्शंस की अगर बात करते हैं दोस्तों टी यू, तो यहाँ से देखिए ये नहीं होगा, आर एक्स ये भी नहीं होगा, एस पी उन्नीस सोलह ये भी नहीं होगा, तो ऑप्शंस नंबर डी के साथ जाएंगे, एस यू राइट आंसर होगा। लेकिन इस टर्म में हो सकता है कि दो टर्म्स मिला दे तो आपको दिक्कत होगा, और इसे पूरा कंफर्म करने के लिए दोस्तों इस टर्म को भी देखना जरूरी है। यहाँ से अगर प्लस टू हो रहा है तो जी हो रहा है, फिर यहाँ से प्लस टू हो रहा है तो के मिल रहा है, उसी प्रकार एम में प्लस टू हो रहा है तो ओ मिल रहा है। तो उसी प्रकार दोस्तों अगर क्यू में प्लस टू होगा तो हमें क्या मिल जाएगा, यहाँ से एस प्राप्त होगा, और यहाँ से कंफर्म होगा कि एस में दो जुटेगा तो यू प्राप्त होगा, यानी कि एस यू होगा, यानी कि हमारा राइट आंसर दोस्तों डी ही होगा, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छी लग रही हो तो लाइक कर लीजिए दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त भी इन वीडियो का लाभ ले सकेंगे। चलेंगे दोस्तों हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे। जी हाँ मेरे दोस्त, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है जी I L P तो वाट के स्थान पे सीरीज के रूप में क्या होगा, और ये SSC मैट्रिक लेवल के पूछा गया प्रश्न है, ऑप्शंस चार दिया गया है, तो क्या हो जाएगा। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर क्या कहते हैं दोस्तों, जी यानी कि जी में दोस्तों अगर हम यहाँ से देख रहे हैं दो जुट रहा है तो आई प्राप्त हो रहा है, और इसी में दोस्तों अगर हम तीन जोड़ेंगे, नौ में तीन जोड़ेंगे तो बारह यानी कि एल प्राप्त हो रहा है, और फिर अगर चार जोड़ रहे हैं तो हमें पी प्राप्त हो रहा है। तो हम यहाँ से देख रहे हैं दो आया, तीन आया, चार जोड़ा, तो अगला सीरीज में क्या जुटेगा दोस्तों, अगर हम पाँच जोड़ेंगे तो हमें वाट के स्थान पे प्राप्त होगा। तो यहाँ से सोलह में अगर पाँच जोड़ते हैं दोस्तों तो हमें क्या मिलेगा, सोलह। सोलह में अगर पाँच जोड़ते हैं तो हमें इक्कीस होता है, और इक्कीस किसका होता है दोस्तों, तो यू का होता है, यानी कि ऑप्शंस बी जो होगा दोस्तों हमारा राइट आंसर होगा। ठीक है, चलेंगे हम लोग नेक्स्ट को मेरे दोस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे क्या कहता है, D F G J K M N Q R T, तो वाट के स्थान पे क्या होगा सीरीज के रूप में दोस्तों। और ये सारे के सारे प्रश्न दोस्तों पूछे गए प्रश्न और ये SSC मैट्रिक लेवल के प्रश्न पूछे गए हैं, तो फटाफट इसको इस बना के कमेंट आप कर सकते हैं। जो नहीं जानते हैं उनके लिए हम लोग सॉल्व कर रहे हैं, देखते हैं क्या होगा। तो देख रहे हैं दोस्तों स्क्रीन पे कि डी एफ होता है, तो डी एफ यहाँ दिया है, इसके बीच में दोस्तों ई गायब है, उसके बाद एफ के बाद जी लिया गया है, और अगला टर्म की बात करें दोस्तों तो जी के बाद होता है एच और एच के बाद होता है आई, तो ये दो टर्म्स गायब है। अब जे के बाद के होता है, उसके बाद के के बाद होता है दोस्तों जे के एल होता है, ठीक है, एल और एल के बाद एम होता है, तो यहाँ वन टर्म्स गायब है। अब एम एन हो गया, तो यहाँ से देखेंगे दोस्तों, यहाँ से हम देख रहे हैं कि एक टर्म्स आया, फिर दो टर्म्स आया, फिर वन टर्म्स आया, तो यहाँ से फिर दो टर्म्स आएगा। तो यहाँ से एन के बाद क्या होता है दोस्तों, एन के बाद जो होता है ओ होता है और पी होता है, ओ पंद्रह पी सोलह क्यू सत्रह हो जाएगा। तो ओ पी यहाँ हो रहा है और क्यू के बाद आर हो रहा है दोस्तों, यानी कि क्यू सत्रह आर अठारह, तो एक जुट रहा है। तो उसी प्रकार यहाँ वन टर्म्स आया, यहाँ टू टर्म्स आया, यहाँ वन टर्म्स आया, टू टर्म्स आया, तो यहाँ क्या आ जाएगा, वन टर्म्स आएगा, यानी कि आर के बाद एस आएगा और एस के बाद टी आ रहा है। तो अगला टर्म जो होगा दोस्तों, यहाँ से क्या हो रहा है, सब में देखिए तो यहाँ से प्लस वन हो रहा था, हो रहा है ना, तो प्लस वन हो रहा है, तो टी में जब प्लस वन हो जाएगा दोस्तों तो क्या मिल जाएगा, यू मिल जाएगा। और जस्ट इसके बीच के टर्म्स दोस्तों वन टर्म्स है, तो यहाँ आगे क्या कितना टर्म्स होगा, तो दो टर्म्स होगा। तो दो टर्म्स के रूप में क्या होगा दोस्तों, वी डब्ल्यू होगा, और उसके बाद क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर जो होगा दोस्तों वह क्या आएगा, तो राइट आंसर वी डब्ल्यू जो होगा, ये दो टर्म्स जो आएगा, यहाँ से आप देख रहे हैं अपने स्क्रीन पे दोस्तों, फर्स्ट टर्म्स दो टर्म्स, फिर वन टर्म्स, फिर दो टर्म्स, फिर वन टर्म्स, फिर टू टर्म्स, है ना। तो ये जो वी डब्ल्यू होगा मेरा राइट आंसर होगा, यानी कि ऑप्शंस नंबर किसके साथ जाएगा दोस्तों, फटाफट बताइए। तो यहाँ से जो है ऑप्शंस के अनुसार अगर वी डब्ल्यू है तो वी डब्ल्यू राइट होगा, अगर you x option है तो ये भी राइट आंसर होगा। तो you x दिया गया है, यानी कि बी के साथ हमारा बिल्कुल सही उत्तर होगा दोस्तों। क्योंकि वाट है तो वाट के स्थान पे अगर ये दे दिया तो ये निकालना था, अब ये नहीं दिया है तो ये ये भी लिख सकते हैं। तो हमारा राइट आंसर बी के साथ जाएगा दोस्तों, जो कि बिल्कुल सही उत्तर होगा। तो उम्मीद करता हूँ कि दोस्तों आप समझ गए होंगे, कहीं भी आपको दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, अपने दोस्तों के बीच में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्त भी इन वीडियो का लाभ ले सकेंगे। तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, मिलेंगे हम लोग दोस्तों नई वीडियो में नई जोश, नई एनर्जी, नई मॉर्निंग के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अपने आसपास स्वच्छता बनाए रखिए। धन्यवाद।